नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रभाष। दोस्तों, हमारी रेलवे ने आज से लगभग तीन साल पहले दरभंगा में एक बड़े रेल प्रोजेक्ट की शुरुआत किया था। ये जो रेल प्रोजेक्ट था ये था दरभंगा रेल बाईपास का, जिसके अंतर्गत सीसो रेलवे स्टेशन से काकरघटी रेलवे स्टेशन तक करीब आठ किलोमीटर की नई रेल लाइन बनाई जानी थी। और दोस्तों, इस रेल लाइन के बन जाने से जो भी ट्रेनें सीतामढ़ी या फिर रक्सौल की तरफ से आनी थी, उन्हें बिना दरभंगा जंक्शन जाए काकरघटी होते हुए सकरी Jhanjharpur होते हुए नॉर्थ ईस्ट की तरफ भेज दिया जाता और एक प्रकार से यहाँ पे वैकल्पिक रूट मिलने वाला था हमारी रेलवे को नॉर्थ ईस्ट को देश के अन्य भागों से जोड़ने का। और दोस्तों, ये जो रेल प्रोजेक्ट है ये लगभग कंप्लीट होने की स्थिति में है और यहाँ पे एक बड़ी अनाउंसमेंट की है पूर्व मध्य रेलवे के GM. दोस्तों, क्या कहा है यहाँ पे GM साहब ने और क्या होने जा रहा है इस रेल सेक्शन में, आज के वीडियो में इस बारे में बात करेंगे डिटेल के साथ। दोस्तों, करूँ मेरा आपसे आग्रह, यदि भी सब्सक्राइब नहीं करते तो सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके अपनी राय भी जरूर बताएं। और शिकायत आपका है तो आप इंस्टाग्राम पे जा सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चलो इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, यदि हम यहाँ पे बात करें GM के दौरे की, तो हाल ही में पूर्व मध्य रेलवे के GM अनुपम शर्मा ने पटना से लेकर दरभंगा तक के रेल सेक्शन का निरीक्षण किया और निरीक्षण करने के बाद जब वो दरभंगा पहुंचे तो दरभंगा पहुंचने के बाद वो दरभंगा बाईपास की तरफ भी गए, सीसो हॉल्ट का निरीक्षण किया, काकरघटी रेलवे स्टेशन भी पर भी गए और उन्होंने यहाँ पे जाके देखा कि कितना काम हो चुका है, कितना काम होना बाकी है। और जब वो वापस दरभंगा जंक्शन पर लौटे तो समस्तीपुर रेल मंडल के जो अधिकारी थे उन्हें कई सारे निर्देश दिए गए। सबसे पहले तो यहाँ पे निर्देश ये दिया गया कि जो न्यू बाईपास स्टेशन है उसका जो डायग्राम है वो फिर से बनाया जाए। अभी का जो डायग्राम है वो काम का नहीं है, इस कारण से डायग्राम फिर से बनाने का निर्देश दिया गया है। साथ ही साथ यहाँ पे एस्टिमेट रिवीजन का भी का भी आदेश दिया गया है, यानी कि जो रुपए खर्च होने हैं उसका फिर से एस्टिमेट करते हुए एक बजट बना के रेल मिनिस्ट्री को भेजा जाए, जिससे इस बार का जो रेल बजट आए उसमें उसकी घोषणा की जा सके और और जो दरभंगा रेल बाईपास है उसका निर्माण समय पे पूरा हो सके। दोस्तों, उसके बाद वो फिर से लौट गए हाजीपुर की तरफ। दोस्तों, इस पर आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं। उतना ही मिलेंगे फिर के साथ, जय हिंद, जय भारत।